तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरीके से आप bajaj finserv EMI card की e mandate process को पूरा कर पाएंगे। इसके लिए दो प्रोसेस है। एक तो आप bajaj finserv के एप्लीकेशन में लॉगिन करके इस प्रोसेस को कंप्लीट कर सकते हैं और दूसरा कि आप इसके पोर्टल पे लॉगिन करके इस प्रोसेस को कंप्लीट कर सकते हैं। तो देखिए, मैंने अभी यहाँ पे पोर्टल को ओपन कर रखा है और यहाँ पे my account का राइट साइड में नीचे की ओर एक ऑप्शन दिखाई यहाँ पे दे रहा है। तो इसको जैसे आप क्लिक करेंगे, यहाँ साइन इन का ये एक आइकन दिखाई दे रहा है, बटन दिखाई दे रहा है, इस पे क्लिक करना है आपको। उसके बाद से आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे डालना है, then आपको अपना डेट ऑफ बर्थ डालना है एंड गेट ओटीपी पे आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे सामने आपका ओटीपी ऑटोमेटिकली डिटेक्ट हो जाता है और हम इस ओटीपी को यहाँ पे सबमिट कर देते हैं। अगर आपका ओटीपी यहाँ पे ऑटोमेटिकली डिटेक्ट नहीं होता है तो आप मैनुअली इसको डाल सकते हैं। अब हम अपने अकाउंट में लॉगिन हो चुके हैं और सामने आप देख सकते हैं यहाँ पे सबसे ऊपर की साइड में ये ईएमआई का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, ईएमआई कार्ड का। या नीचे आप थोड़ा सा और आएंगे तो देखिए ये माई रिलेशंस का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है। यहाँ पे यहाँ पे ईएमआई कार्ड दिखाई दे रहा है जो कि 35,000 की हमारी लिमिट यहाँ पे शो हो रही है। तो या तो अपनी ईएमआई कार्ड का e mandate कंप्लीट करने के लिए हम व्यू डिटेल्स पे क्लिक करके आगे प्रोसीड कर सकते हैं, या यहाँ जो ईएमआई कार्ड का ये आइकन दिखाई दे रहा है यहाँ पे क्लिक करके हम आगे बढ़ सकते हैं। तो चलिए एक बार हमने यहाँ पे क्लिक कर दिया। अब सामने आप देख सकते हैं यहाँ ऊपर सबसे पहले हमारा दिखाई दे रहा है कार्ड तो शो हो रहा है, लेकिन वहां पे दिखाई दे रहा है कि e mandate pending, यानी हमारा अभी e mandate कंप्लीट नहीं हुआ है। फ्रेंड्स, e mandate कंप्लीट करने के बाद ही हम इस कार्ड को यूज कर सकते हैं। e mandate यानी कि यहाँ पे हमारे अकाउंट से ऑटो डेबिट सेटअप हो जाता है, यानी जो भी लोन हम यहाँ से बजाज से लेंगे, जो भी हमारी क्रेडिट लिमिट यूज करेंगे, उसकी ईएमआई ऑटोमेटिकली ड्यू डेट पे हमारे अकाउंट से डिडक्ट हो जाती है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ नीचे दिया हुआ है e mandate pending, तो रजिस्टर नाउ का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, या ऊपर भी यहाँ पे रजिस्टर नाउ का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे कहीं भी क्लिक करके हम आगे के प्रोसेस को कंप्लीट कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे जो रजिस्टर नाउ का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है यहाँ पे हम एक बार क्लिक कर देते हैं। स्टेप में यहाँ पे सबसे ऊपर हमारा नेम दिखाई दे रहा है, then नीचे हमें आईएफएससी कोड यहाँ पे फिल करना है एंड उसके बाद से हमारा जो अकाउंट नंबर है वो हमें यहाँ पे डालना है। एक चीज मैं यहाँ पे क्लियर कर दूं कि आपका जो अकाउंट डिटेल्स है वो आपके केवाईसी डिटेल से यहाँ पे मैच करना चाहिए, यानी आपके अकाउंट से ही आप यहाँ पे e mandate के प्रोसेस को कंप्लीट कर सकते हैं, किसी दूसरे के अकाउंट से इस प्रोसेस को नहीं कर सकते। यहाँ पे हमारे अकाउंट की वैलिडेशन की जाएगी, जहां पे एक रुपये हमारे अकाउंट में bajaj finserv की ओर से डिपॉजिट किया जाएगा। सामने आप देख सकते हैं यहाँ पे अपना आईएफएससी कोड और अकाउंट नंबर हमने डाल दिया है। नीचे हमारा अकाउंट टाइप यहाँ पे शो हो रहा है सेविंग्स, एंड उसके नीचे लिखा हुआ है कि pick a suitable registration mode. हमें रजिस्ट्रेशन मोड यहाँ से पिक करना है। तो ओनली एक ही ऑप्शन हमारे पास आ रहा है क्योंकि मेरा नेट बैंकिंग यहाँ पे अवेलेबल नहीं है। अगर नेट बैंकिंग आपके पास अवेलेबल है तो नीचे आप नेट बैंकिंग को भी यहाँ पे सेलेक्ट करके आगे बढ़ सकते हैं। तो हमारा एक ही ओनली यहाँ पे दिखाई दे रहा है तो हम इसके थ्रू ही आगे बढ़ेंगे। अब देखिए सामने ये प्रोसीड का जो बटन दिखाई दे रहा है तो हम प्रोसीड के बटन पे क्लिक कर देते हैं। जैसे हमने यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक किया, मैंडेट डिटेल्स हमारे सामने यहाँ पे शो हो रहा है और नीचे कस्टमर डिटेल्स हो रहा है, जिसमें हमारा मैक्सिमम अमाउंट यहाँ पे शो हो रहा है। आफ्टर that debit frequency हमारी शो हो रही है, देन हमारा पर्पज यहाँ पे शो हो रहा है, देख सकते हैं आप small value mandate. Start date हमारा स्टार्ट कब हो रहा है, यहाँ पे 25 टू 2023 को स्टार्ट हो रहा है। एंड कब हो रहा है यहाँ पे देख सकते हैं 24 टू 2033 को यहाँ पे हमारा मैंडेट एंड हो रहा है। एंड then हमारा यूटिलिटी कोड नीचे यहाँ पे दिखाई दे रहा है, चूंकि सिक्योरिटी रीजन से ये मैंने कुछ डिटेल्स यहाँ पे ब्लर कर रखे हैं। अगर कस्टमर डिटेल्स की यहाँ पे बात करें तो बैंक नेम दिखाई दे रहा है, अकाउंट नंबर नीचे दिखाई दे रहा है, देन अकाउंट टाइप दिखाई दे रहा है, देन कस्टमर नेम यहाँ पे दिखाई दे रहा है, एंड then यहाँ पे देख सकते हैं नेट बैंकिंग और डेबिट कार्ड यहाँ पे सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ रहा है। क्योंकि नेट बैंकिंग हमारे पास नहीं है इसलिए डेबिट कार्ड ऑलरेडी यहाँ पे सिलेक्टेड है। अब यहाँ पे हमें चेक कर देना है, ये कंफर्म करना है कि हाँ bajaj finserv को हम ये अलाउ कर रहे हैं कि हमारे अकाउंट से पैसे डेबिट किए जा सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमने चेक कर दिया। अब नीचे ये जो सबमिट का बटन दिखाई दे रहा है, इस सबमिट के बटन पे हमें क्लिक कर देना है। अब देखिए नेक्स्ट स्टेप में यहाँ पे हमें सारे के सारे डिटेल्स एक बार वेरीफाई करना है दोबारा से, जिसमें कि हमारा अकाउंट नंबर है, मैंडेट इशू टू किसको हम मैंडेट दे रहे हैं यहाँ पे, तो bajaj finance लिमिटेड दिया हुआ है, start date, end date, frequency यहाँ पे है, अमाउंट इन फिगर्स है, and then amount in words है, and then purpose of mandate है। तो ये सारे के सारे डिटेल्स अगर यहाँ पे सही हैं तो हमें यहाँ पे चेक का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है कि हमने ये सारे के सारे डिटेल्स चेक कर लिए और सारे के सारे डिटेल्स सही हैं, यहाँ पे हम चेक कर देते हैं और ये प्रोसीड का जो बटन नीचे दिखाई दे रहा है इस पर हमें एक बार क्लिक कर देना है। अब देखिए सामने यहाँ पे पेमेंट अमाउंट दिखाई दे रहा है वन रुपीज। नीचे यहाँ पे हमें अपना कार्ड नंबर डालना है, देन उसका month, year, then CVV number डालना है, एंड देन हमें कार्ड होल्डर नेम यहाँ नीचे डालना है एंड मेक पेमेंट पे हमें क्लिक कर देना है। सामने यहाँ फाइनल स्टेप पे बीओआई के द्वारा हमारे पास एक वन टाइम पासवर्ड यानी ओटीपी आएगा, वो ओटीपी हमें यहाँ पे डाल देना है। देखिए जिस तरीके से मैंने यहाँ पे डाल दिया है। मेक पेमेंट का ये जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है यहाँ पे हमें क्लिक कर देना है। सामने ये आ चुका है कि ई मैंडेट का प्रोसेस हमारा कंप्लीट यहाँ पे हो चुका है।
देख सकते हैं अभी भी यहाँ पे जो ई मैंडेट है मेरा वो पेंडिंग दिखाई दे रहा है, लेकिन जस्ट थोड़े देर बाद ये इन्फॉर्मेशन यहाँ अपडेट कर दी जाएगी और ई मैंडेट पेंडिंग यहाँ से हट जाएगा। तो इस तरीके से आप अपने ईएमआई कार्ड को आगे यूज कर सकते हैं। एक बात और मैं आपको क्लियर कर दूं कि यहाँ स्टार्टिंग में मुझे डिपॉजिट किया गया है वन रुपीज, देख सकते हैं औरो फिनटेक प्राइवेट के नाम से यहाँ पे वन रुपीज यहाँ पे क्रेडिट किया गया है मेरे अकाउंट में। एंड then यहाँ पे देखिए वन रुपीज यहाँ से डेबिट किया गया है। जो लास्ट वाला ऑप्शन मैं आपको दिखाई दे रहा था, हमारा डेबिट कार्ड नंबर ओटीपी जहां डाल के हमने सबमिट किया था, तो एक रुपीज हमारे अकाउंट से डेबिट किया गया, यानी एक रुपीज आपके अकाउंट में क्रेडिट किया जाएगा और ठीक एक रुपीज आपके अकाउंट से वहां से डेबिट किया जाएगा। इस तरीके से आपके अकाउंट को यहाँ पे वेरीफाई कर लिया जाता है और आपका e mandate का प्रोसेस यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है।